बनवारी बेटा।
हाँ मम्मी आ रहा हूँ, बोलो क्या बात है?
बनवारी बेटा, ये मैं खिचड़ी बांध दी हूँ, जाके अपने दोनों बहन के यहाँ दे के आ जा।
ये बताओ मम्मी, ये बड़ा वाला कौन सा दीदी का, ये छोटा वाला कौन सा दीदी का है?
बेटा ये छोटा वाला जो है गट्ठर, ये तुम्हारी सौतेली बहन का है और ये जो बड़ा वाला है ये तुम्हारी सगी बहन का है।
मम्मी ऐसा कैसा कर रही हो कि सौतेली वाली दीदी को थोड़ा दे रही हो और सगी वाली दीदी को ज़्यादा दे रही हो?
बेटा मैं जितना बोल रही हूँ उतना कर और ज्यादा मुझसे बहस मत कर, अभी तू छोटा है। जाओ ये वाला छोटा वाला जाके सौतेली बहन को देके आ, बड़ा वाला है ना ये अपनी बहन को देके आना।
मम्मी पापा तो जब लेके आए थे मार्केट से तो दोनों उतना ही था, तो आप क्यों कम कर दी इसमें?
बनवारी बेटा तुमको नहीं समझ में आता है, अपनी अपनी ही होती है, वो तो गैर है ना, वो तो तुम्हारी दूसरी माँ की बेटी है।
अरे मम्मी ऐसा मत करो, सौतेली हैं तो ऐसा मत करो, पापा तो दोनों गट्ठर बराबर लेके आए थे और आप कम क्यों कर दे रही हैं?
सुनते हो जी, ससुर जी जब आए थे ना मार्केट से, दोनों मैं भी देखी थी, दोनों गोनी बराबर था और उसमें से निकाल के मम्मी जी उसमें ज्यादा रख दी है। बहू ज्यादा चपर चपर मत कर, मुंह बंद कर। हाँ हाँ मम्मी जी, मैं तो अपना मुंह बंद करी हूँ, लेकिन ये जो कर रही हो ना ये सही नहीं कर रही हो। क्या सही नहीं कर रही हूँ? सब तो सही कर रही हूँ, सब ठीक है। और तू बनवारी बेटा लेके जा रहा है कि नहीं?
मम्मी मेरा बात सुनो, इतना तो कम करके रख दी हो और जिस दिन वो दीदी आएंगी सौतेली सौतेली बोल रही हो, उस दिन ये घर में जब हिस्सा बटाएंगी तब तुमको समझ में आएगा।
कैसा हिस्सा वो बंटवाएंगी? उनका क्या होता है, बेटी का हिस्सा होता है यहाँ का, मायके में हिस्सा नहीं मिलता है। मम्मी जी अभी तुमको क्या पता है, सौतेली सौतेली चिल्ला रही हो, उनको अच्छे से रखो, मान सम्मान रखो, किसी दिन वो आएंगी ना हिस्सा बंटवा लेंगी, एक ही कमरा है तो क्या करोगी? तब सौतेली सौतेली नहीं चिल्लाओगी, तब बोलोगी मेरी बेटी मेरी बेटी। यहाँ पे उनको हिस्सा नहीं मिलेगा, ये घर मैं अपने नाम करवा ली हूँ। और तू सुन बनवारी बेटा, मैं जा रही हूँ पड़ोसन के घर पे और ये सब सामान लेके जाना, दोनों जन के यहाँ पहुँचा देना। बड़ा वाला तो अपनी सगी बहन के यहाँ देना, ये छोटा वाला सौतेली के यहाँ। तू जा बुढ़ी, मैं भी सोच ली हूँ, अभी कुछ करती हूँ। अरे आप खड़े ही रहेंगे कि साइकिल लेके आएंगे, जाएंगे दीदी के घर पे?
हाँ हाँ मैं जा रहा हूँ, साइकिल लेके आता हूँ।
इसमें कुछ ना कुछ तो घोटाला करना पड़ेगा। मेरे दिमाग में चल रहा है ना कि एक गोनी में मैं ईंटा ही भर के दे दूं। और ये अपनी बेटी के यहाँ ना जो बोल रही है कि ढेर वाला सारा सामान दे दो, तो उनके यहाँ मैं ईंट ही पहुंचा देती हूँ, यही ठीक रहेगा, तब इनको समझ में आएगा। क्या करूँ क्या करूँ, एक काम करती हूँ, ये छोटा वाला हटा देती हूँ और दोनों गोनी एक बराबर कर देती हूँ, तब नहीं समझ में आएगा। और उसमें ना बोल दूंगी कि ये वाला उनके यहाँ दे देना, ये वाला उनके यहाँ देना, यही सही रहेगा।
लेके आ गई?
हाँ तो लेके नहीं आऊं क्या, जाना नहीं है?
नहीं नहीं, जाना है जाना है, स्कूटी पे रखो, लेके जाता हूँ। मम्मी जी तो एक में कम की थी, एक में ज़्यादा, ये तो बराबर हो गया।
ये वाला गट्ठर रख लो, लेके जाओ, लेट हो रहा है।
बेटा जल्दी जाओ, वापस तो आना है, और पाँच पाँच सौ रुपया दे देना। ठीक है पापा, जाता हूँ मैं, जा रहा हूँ पापा। हाँ हाँ बेटा जा, गाड़ी आराम से चलाना। आ गया बेटा, तुम्हारी दीदी सब ठीक हैं? हाँ हाँ पापा सब ठीक हैं।
हेलो
दीदी,
भैया अच्छे से घर पे पहुंच गए?
हाँ हाँ दीदी अच्छे से पहुँच गया, मम्मी है बात कर लो।
हेलो मम्मी, हाँ हाँ बोल, तू है क्या करमोही? मम्मी आप ऐसा क्यों बोल रही हैं? आपकी तो खिचड़ी में मैं इतना खुश हूँ, अब आप करमोही बोल रही हैं। पूरा भर के गोनी आप खिचड़ी पहुंचाई हैं, गट्टा लाई रेड़ुआ बतासा। मेरी सास भी इतना खुश है। क्या बोली? कहाँ तुमको मैं इतना भर के दी हूँ, आधी तो गोनी दी हूँ, मैं अपनी बेटी को दूंगी कि तुमको? ठीक है मम्मी, लगता है मुझे भाभी ही दी है। अभी रुक, तुम्हारी भाभी को मैं देखती हूँ कौन सा कारनामा की है। चल ठीक है, फोन रख। हेलो भैया, मम्मी है?
हाँ हाँ दीदी, मम्मी तो है, अभी बड़ी वाली दीदी से बात कर रही हैं। आ, मम्मी ले दीदी से बात कर ले।
क्या मम्मी खिचड़ी भेजवाई हो कि ईंट पत्थर भर के उसमें भेजवा दी हो? मेरी सास मुझसे कितनी झगड़ा कर रही हैं। क्या बोली बेटी, मैं ईंट भरी थोड़ी हूँ, उसमें इतना अच्छा से नहीं सामान भर के दी हूँ, एक गोनी भर के, और मैं ईंट भरी हूँ। मम्मी सफाई तो मत बतियाओ, अब बहुत हो गया। मैं आज के बाद मैं आपके घर पे आऊंगी नहीं। कितनी मेरी बेइज्जती हुई मेरे ससुराल में, ईंट पत्थर भर के भेज दी हो। मेरी मेरी सास मुझसे कितना झगड़ा कर रही हैं। अरे बेटा, मैं तुम्हारी सौतेली वाली बहन को आधा दी थी, तुमको पूरा गोनी भर के दी थी। और मुझे मालूम था ना, ये दो तुम्हारे भाई और भाभी है ना, इन्हीं दोनों दोनों जन का कुछ करामात है। भाभी और क्या करेंगे, उनके मायके से तो आता नहीं है, मेरे मायके से आता है तो उनको इतनी जलन हो गई है। मम्मी जी ननद जी को बोल दीजिए, जो फोन में ना चपर चपर बात कर रही है ना, फिर मुझसे बुरा कोई होगा नहीं, मैं कुछ बोल दूंगी तो। मम्मी मुझसे बात नहीं करना है अब, अब फोन रख दो, मैं कभी आऊंगी नहीं मायके में। अरे अरे बेटा ऐसा मत कर, तू आना, मैं देखती हूँ इन लोग को। अरे ना आए ना आए, मेरा कोई थोड़ी हर्जा हो रहा है ननद जी, ऐसा ननद नहीं चाहिए, मेरी तो सौतेली ही वाली ननद अच्छी है। भाभी आप तो चपर चपर मत बोलिए, अब मैं फोन रखती हूँ, मैं कभी नहीं आऊंगी मायके।